Hey guys welcome to civil users friends आज की इस वीडियो में फिर से बात करेंगे एक और नए प्लॉट के डिज़ाइन के बारे में। तो सबसे पहले समझते हैं हम प्लॉट डिटेल्स को। तो आज का हमारा प्लॉट साइज़ है 25 फीट बाई 30 फीट यानी कि ये total plot 750 square feet and 83.34 square yard का है। रोड की बात करें तो इस प्लॉट के दो साइड में रोड है, आप देख सकते हो, एक ईस्ट साइड में और एक साउथ साइड में। बट घर की मेन एंट्रेंस हमें ईस्ट साइड से रखनी है। अगर बात करें रिक्वायरमेंट की तो हमें इस प्लॉट को three B H K house plan as per vastu के हिसाब से बनाना है। कैसे? सबसे पहले दो बेडरूम विद अटैच्ड अलमीरा, एक guest room, kitchen, lobby, common toilet और स्टेयरकेस आपको घर के अंदर से देनी है। तो आइए अभी मैं आपको लेके चलता हूँ डायरेक्टली डिज़ाइन पे। तो फ्रेंड्स, आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो, मैंने इस 25 फीट बाई 30 फीट के प्लॉट में ये three B H K house plan as per client requirement कुछ इस तरह से डिजाइन किया हुआ है और इस प्लान में कौन सी चीज़ वास्तु के हिसाब से सही है, कौन सी गलत है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो के एंड में। आइए उससे पहले मैं आपको इस प्लान को स्टेप बाय स्टेप समझा देता हूँ। सबसे पहले बात करें घर में एंट्रेंस की, तो चार फुट चौड़ा डोर हमने ईस्ट साइड से दिया हुआ है। जब इस डोर से आप घर में एंट्री करोगे तो लेफ्ट साइड में आपको सबसे पहले किचन मिलेगी। आठ फीट बाई सात फीट साढ़े तीन इंच की एक किचन है, जिसमें एल शेप की हमने ये स्लैब लगाई हुई है और ये विंडो है वेंटिलेशन के लिए। नेक्स्ट आप इस किचन से बाहर आते हो तो राइट साइड में आपको गेस्ट रूम मिलेगा। ग्यारह फीट डेढ़ इंच बाई ग्यारह फीट तीन इंच का बहुत ही अच्छा साइज़ है गेस्ट रूम के लिए, जिसमें हमने आउटर साइड से भी एक साढ़े तीन फुट चौड़ा डोर दिया हुआ है फॉर अननोन गेस्ट और ये विंडो है वेंटिलेशन के लिए। नेक्स्ट आप इस गेस्ट रूम में बाहर आते हो तो आप लॉबी में एंटर कर जाते हो। बारह फीट साढ़े चार इंच बाई ग्यारह फीट दस इंच की लॉबी आपको मिलती है, जिस लॉबी में आपको तीन फीट चौड़ी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में स्टेयरकेस मिलती है। और सबसे अच्छी बात यह है इस डिज़ाइन में कि आपको लॉबी में स्टेयरकेस डबल हाइट की यहाँ पे मिल जाती है, जिसकी वजह से आपका डिज़ाइन अच्छा हो जाता है और आपका घर भी अंदर से लग्जरी बन जाता है। उसके बाद लॉबी साइड में ही हमने एंट्रेंस के लिए एक साउथ साइड से साढ़े तीन फुट चौड़ा डोर भी दिया हुआ है। नेक्स्ट आप आगे चलोगे तो आपको एक टॉयलेट मिलता है सात फीट तीन इंच बाई चार फीट का, जिसमें वेंटिलेटर है रोशनी के लिए। वेंटिलेशन कहाँ से मिलेगा? बैक साइड में हमने ओटीएस दिया हुआ है साढ़े तीन फीट बाई चार फीट का, जिसमें एंट्रेंस हमने गेस्ट रूम से दिया हुआ है। और इसी ओटीएस साइड में हमने एक विंडो भी लगाई हुई है फॉर बेडरूम वेंटिलेशन, नौ फीट तीन इंच बाई बारह फुट साढ़े दस इंच का बेडरूम है, जिसमें आपको एक अटैच अलमीरा भी मिल जाती है। उसके बाद आप इस बेडरूम से बाहर आते हो तो आपको एक और बेडरूम मिलता है बारह फीट साढ़े नौ इंच बाई नौ फीट का, बहुत ही बड़ा साइज है बेडरूम का, जिसमें दो फीट की अटैच अलमीरा भी आपको मिल जाती है इस छोटे से House plan में। और ये विंडो दी गई है साउथ साइड में इस बेडरूम में प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए। नेक्स्ट अगर बात करें रूफ प्रोजेक्शन की, तो दो साइड रोड होने की वजह से हम यहाँ पे साढ़े तीन फुट चौड़ा रूफ प्रोजेक्शन यूज़ करेंगे। नेक्स्ट अगर बात करें डोर विंडो की, तो इस House plan के जितने भी डोर विंडो का साइज़ है मैंने यहाँ पे इंडेक्स बनाया हुआ है। वीडियो को पॉज करके आप ये सभी डोर विंडो के साइजेस रीड कर सकते हो। नेक्स्ट अगर बात करें कॉलम के साइजेस की, तो जितने भी ये ब्लैक डॉट हैं सभी नौ इंचज़ बाई नौ इंचज़ के हम कॉलम यूज़ करेंगे।
उसके बाद अगर स्टेयर केस की राइजर ट्रेड की बात करें तो riser 7.5 inches and tread 10 inches का हम यूज़ करेंगे। नेक्स्ट अगर बात करें इस House plan के कंस्ट्रक्शन कॉस्ट की, तो आप यहाँ पे देख सकते हो अप्रॉक्सीमेट 9 लाख से 10 लाख में ये घर बन के तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स फाइनली ये तो बात हुई इस House plan की। अभी नेक्स्ट और लास्ट बात करेंगे कि ये प्लान एज पर Vastu कितना सही है और कितना गलत है। अगर सबसे पहले बात करें हम यहाँ पे मेन एंट्रेंस की, तो ये चार फुट चौड़े डोर की एंट्रेंस एज पर Vastu बिल्कुल परफेक्ट है, यहाँ पे जो हमने ये दी हुई है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपकी किचन मिल जाती है south east corner में, जो एज पर Vastu बिल्कुल परफेक्ट है। उसके बाद नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में आपका गेस्ट रूम बन जाता है, ये भी आपका Vastu के हिसाब से सही है। नेक्स्ट अगर बात करें आपकी स्टेयर केस की, देखिए सबसे पहले अच्छी बात ये हो जाती है कि आपकी स्टेयर आपको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मिल जाती है। उसके बाद अगर बेस्ट प्लेसमेंट की बात की जाए, स्टेयरकेस कहाँ पे बनाई जाती है एज पर Vastu, तो यहाँ पे कहीं पे स्टेयरकेस आपकी बनाई जाती है, बट यहाँ पे तो मास्टर बेडरूम आना है, तो ये वाला बेडरूम तो आपका एज पर Vastu परफेक्ट हो गया। अगर इस स्टेयरकेस में बात करें तो देखिए स्टेयरकेस जो है यहाँ पे ये साउथ की वॉल से लगी हुई है, यानी कि इस साइड में लगी हुई है। तो आपके घर में सबसे हैवी जो होता है वो स्टेयरकेस ही होता है, और साउथ की जो दिशा होती है ये भी सबसे हैवी होती है, तो इसी वजह से स्टेयरकेस आपकी बिल्कुल परफेक्ट है। उसके बाद यहाँ पे हमने साउथ साइड में एक एंट्रेंस भी दी हुई है, तो देखिए ये एंट्रेंस थोड़ी सी गलत है एज पर Vastu. अगर आप एंट्रेंस देना ही चाहते हो साउथ साइड में तो यहाँ से आप एंट्रेंस दे सकते हो, बट यहाँ पे आप एंट्रेंस नहीं दे सकते क्योंकि आपके यहाँ पे स्टेयरकेस बन रही है। तो देखिए एक दो चीज़ का आपको एडजस्ट करना पड़ता है हर एक House plan में, क्योंकि हंड्रेड परसेंट तो एज पर Vastu नहीं बन पाता कोई भी House plan. उसके बाद ये टॉयलेट की बात करें तो देखिए ये टॉयलेट का सेकंड ऑप्शन है एज पर Vastu. बेस्ट प्लेसमेंट की बात करें तो यहाँ पे कहीं पे आपका टॉयलेट अगर बनाया जाता है एज पर Vastu बिल्कुल परफेक्ट होता है। उसके बाद अगर कुछ और चीज़ों की बात करें, जैसे कि इस House plan में क्या चीज़ें परफेक्ट हो सकती हैं एज पर Vastu, तो यहाँ की जो ज़मीन रहेगी ये बेडरूम साइड की, इसको आप थोड़ा सा ऊंचा रखेंगे एज पर Vastu बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। और जो इधर एरिया की गेस्ट रूम साइड की और ये एंट्रेंस साइड की जो ज़मीन रहेगी उसको थोड़ा सा नीचे रखेंगे, अप्रॉक्सीमेट छः इंची रख लीजिए, तीन इंची रख लीजिए, बट आपको करना ही यही है कि ये वाली बैक साइड की ज़मीन आपकी साउथ वेस्ट साइड की थोड़ी सी ऊंची होनी चाहिए और ये गेस्ट रूम साइड की थोड़ी सी नीची होनी चाहिए, तो आपका प्लान एज पर Vastu बिल्कुल परफेक्ट बन जाएगा। तो फ्रेंड्स I hope कि अभी आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे कि इस 25 फीट बाई 30 फीट के प्लॉट में 3BHK house plan बहुत ही सुंदर तरीके से आप किस तरह से बना सकते हो, वो भी Vastu के साथ। तो चलिए फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.